डियर व्यूअर्स, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं kamran और आप देख रहे हैं मेरा channel M L T Hub with Kamran. कैसे हैं डियर व्यूअर्स, उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है giardiasis. वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना टॉपिक giardiasis. सबसे पहले हम बात करते हैं कि giardiasis क्या है। giardiasis दरअसल में एक पैरासिटिक बीमारी है, एक इन्फेक्शन है और ये giardiasis की जो बीमारी है तो ये इंसानों की आंतों को बहुत ज़्यादा मुतासर करता है। अगर हम बात करें कि इस giardiasis बीमारी की वजह क्या चीज़ बनती है तो एक पैरासाइट है जिसका नाम है giardia lamblia. इस पैरासाइट को giardia Duodenalis भी कहा जाता है और इस पैरासाइट को giardia intestinalis भी कहा जाता है। अगर हम बात करें इस पैरासाइट की शक्ल की तो ये दरअसल में फ्लैजिलेटेड पैरासाइट है और आप देख सकते हैं इस पिक्चर में कि इसके फ्लैजिला होते हैं और बिल्कुल ये नाशपाती की शक्ल का होता है। इसकी दो शक्लें होती हैं, एक शक्ल को कहा जाता है ट्रोफोजोइट जो कि आपको पिक्चर में नज़र आ रहा है और ये एक्टिव फॉर्म होती है इस पैरासाइट की और इसी फॉर्म में जब ये आता है तो फिर इंसान के जिस्म में जो बीमारी है उसके अलामात आना शुरू हो जाते हैं। इसके अलावा जो दूसरी शक्ल है वो कहलाती है सिस्ट शक्ल या सिस्ट फॉर्म और इसमें ये पैरासाइट इनएक्टिव फॉर्म में होता है यानी गैर फ़आल होता है और इस हालत में जब पैरासाइट होता है इंसान की आंतों में तो बीमारी के कोई भी अलामात नहीं आती। अभी बात करते हैं कि giardia lamblia का जो लाइफ साइकिल है तो वो कैसे होता है। तो सबसे पहले इंसान अगर ऐसी खुराक या ऐसा पानी पिए जिसमें इस giardia lamblia पैरासाइट का सिस्ट मौजूद हो तो वो सिस्ट इंसान के जिस्म में जाता है और सबसे पहले वो ड्यूडिनम में जाता है। ड्यूडिनम में जैसे ही ये जाता है तो हर एक सिस्ट से दो ट्रोफोजॉइट जो हैं वो बनते हैं। फिर ये पैरासाइट छोटी आंत से चला जाता है बड़ी आंत में और दोबारा से वहाँ पर बहुत सारे सिस्ट बनाता है और फिर वो सिस्ट दोबारा से इंसान का जो स्टूल होता है तो उसमें वो खारिज हो जाते हैं। और अगर ये स्टूल जाकर किसी भी खाने वाली चीज़ों को गंदा करता है या किसी पानी को गंदा करता है और वो खाना या वो पानी कोई और पीता है या खाता है तो वो सिस्ट उनके जिस्म में जाता है और दोबारा से जो साइकिल है वो रिपीट हो जाती है। बात करते हैं कि जो giardiasis की बीमारी है तो इसके अलामात क्या होती हैं। तो इसमें जो मरीज़ स्टूल पास करता है तो वो इंतहाई बदबूदार किस्म का होता है। मरीज़ को इसहाल यानी डायरिया की शिकायत होती है और बार बार डायरिया होता है। मरीज़ को पेट में शदीद किस्म के मरोड़ पड़ते हैं। इसके अलावा मरीज़ का वज़न कम होता है, खाने को जी नहीं करता, पेट में गैस बहुत ज़्यादा जमा होती है और मरीज़ को डिहाइड्रेशन हो जाता है। giardiasis के लिए हम तशख़ीस कैसे करते हैं तो सबसे पहले नंबर पर जो टेस्ट किया जाता है आम तौर पर तो वो स्टूल रूटीन एग्जामिनेशन है जिसमें ट्रोफोजोइट और सिस्ट फॉर्म जो है वो देखी जाती है माइक्रोस्कोपी की मदद से। इसके अलावा ड्यूडिनल बायोप्सी भी ली जा सकती है मरीज़ से और उसमें भी ट्रोफोजोइट देखा जाता है।
इसके अलावा एलाइजा का टेस्ट किया जाता है खून में और एंटीजन जो है वो देखा जाता है मरीज़ के खून में, और स्टूल में भी एंटीजन देखा जा सकता है। डायरेक्ट इम्यूनोफ्लोरेसेंस एसे का टेस्ट भी किया जाता है और इसमें जो सिस्ट फॉर्म है तो वो ऑब्जर्व की जाती है माइक्रोस्कोपी की मदद से। अगर हम इलाज की बात करें तो इसका इलाज बहुत ही ज़्यादा सादा इलाज है और इसमें ज़्यादातर मेट्रोनिडाज़ोल की जो टेबलेट है वो दी जाती है पाँच से दस दिन के लिए। इसके अलावा टीनिडाज़ोल जो है वो भी बहुत ज़्यादा मुअस्सर है और वो भी दी जा सकती है giardiasis के इलाज में। बहुत ज़्यादा शुक्रिया M L T Hub with Kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, हमारे channel M L T Hub with Kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।